Vimal presents Cyber Vaar, her screen crime scene streaming free on Voot. Download the app now.
पहली सुर्खी का संबंध है देश के सबसे चर्चित मुद्दे अग्निपथ योजना से। आज अग्निपथ योजना को लेकर तीनों सेनाओं की एक और साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। इस मौके पर लेफ्टिनेंट जनरल अनिल पुरी ने बताया कि अग्निपथ योजना का नोटिफिकेशन आने के बाद देश के अलग-अलग हिस्सों में युवाओं ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। साथ ही लेफ्टिनेंट जनरल पुरी ने योजना के बारे में फैलाई जा रही अफवाहों का भी खंडन किया।
ये ट्रांसफॉर्मेटिव स्कीम जो थी ये कई देरों से जरूरत थी हमारी। इससे पहले क्या क्या कमिटीज हुई? अरुण सिंह कमेटी हुई 1989 में, कारगिल रिव्यू कमेटी हुई 2000 में, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स बिठाए गए जिन्होंने नेशनल सिक्योरिटी सिस्टम के बारे में बोला 2001 में, सिक्स पे कमीशन ने 2006 में, एंड एज लेट एज 2016 शेकाटकर कमेटी में, जो हमारा मेल इन सब कमिटीज का रहा है आप सबके साथ। और इसको आपने, ये जो आर्टिकल है ये 1989 का आर्टिकल है जिसमें बिल्कुल क्लियरली दर्शाया गया है कि हमारे को एक तो जवानों की एज कम की, कम करने की जरूरत है और जो लोग उसको कमांड कर रहे हैं उसको भी एज कम करने की जरूरत है।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में एयर मार्शल एस के झा ने वायुसेना में अग्निपथ योजना के क्रियान्वयन की जानकारी दी। उन्होंने साफ किया कि वायुसेना में अब हर भर्ती अग्निपथ योजना के जरिए होगी, लेकिन भर्ती प्रक्रिया, योग्यता, परीक्षा के सिलेबस और मेडिकल स्टैंडर्ड में कोई बदलाव नहीं होगा। ये जवाब उन अभ्यर्थियों के लिए था जो वायुसेना की भर्ती परीक्षाओं में किसी स्तर तक पहुँच गए थे, कुछ तो कॉल लेटर का इंतजार कर रहे थे। वायुसेना ने अग्निपथ योजना के लिए अपना पहला नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इसके मुताबिक 24 जून से वायुसेना में अग्निवीरों के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, जो कि 5 जुलाई तक चलेगी। इससे पहले 20 जून को थल सेना ने अग्निपथ योजना के लिए नोटिफिकेशन जारी किया था। दूसरी सुर्खी का संबंध है राष्ट्रपति चुनाव से। 18 जुलाई को देश में राष्ट्रपति चुनाव होने हैं, लेकिन फिलहाल सभी की नजर राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों पर है। इस बीच विपक्ष ने राष्ट्रपति चुनाव में उम्मीदवार के तौर पर पूर्व भाजपा नेता यशवंत सिन्हा के नाम पर मुहर लगा दी है। सिन्हा के नाम की आधिकारिक घोषणा कांग्रेस के नेता जयराम रमेश ने की।
At a subsequent meeting held today, we are happy to announce that we have unanimously, I stress the word unanimously, chosen Sri Yashwant Sinha as the common candidate, common candidate of the opposition parties for the presidential election, which will take place on the 18th of July 2022.
आज सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट पर यशवंत सिन्हा ने ममता बनर्जी का शुक्रिया अदा करते हुए एक ट्वीट किया। इसमें उन्होंने लिखा कि अब एक समय आ गया है जब एक बड़े राष्ट्रीय उद्देश्य के लिए मुझे पार्टी से हटकर अधिक विपक्षी एकता के लिए काम करना चाहिए। इस ट्वीट के बाद कयास लगाए जा रहे थे कि यशवंत सिन्हा को विपक्ष की तरफ से राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया जा सकता है। इसके बाद शुरू हुई विपक्षी दलों की बैठक, जिसमें सर्वसम्मति से यशवंत सिन्हा को उम्मीदवार बनाया गया। अब सिन्हा 27 जून को सुबह साढ़े ग्यारह बजे नामांकन दाखिल करेंगे। सिन्हा से पहले शरद पवार, फारूक अब्दुल्ला और गोपाल कृष्ण गांधी का नाम भी चर्चा में आया था, लेकिन तीनों ने अलग-अलग वजहों से विपक्ष के ऑफर को ठुकरा दिया था। दर्शक जानते हैं, यशवंत सिन्हा वाजपेयी सरकार में वित्त मंत्री से लेकर विदेश मंत्री तक की जिम्मेदारी निभा चुके हैं। भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रहे यशवंत सिन्हा को 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने टिकट नहीं दिया था। इसके बजाय उनके बेटे जयंत सिन्हा को हजारीबाग से टिकट दिया था। जयंत सिन्हा चुनाव जीते थे और Narendra Modi मंत्रिपरिषद का हिस्सा भी बने थे, लेकिन यशवंत सिन्हा ने मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। अप्रैल 2018 में बीजेपी छोड़ने के बाद सक्रिय राजनीति से संन्यास का ऐलान किया था, पर साल 2021 की शुरुआत में अपने फैसले से यू टर्न लिया और टीएमसी का दामन थाम लिया था। यही होती है सियासत। यही यशवंत सिन्हा ट्रेजरी बेंच में बैठा करते थे और कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दलों की धज्जियां उड़ाया करते थे। यही यशवंत सिन्हा मनमोहन सरकार को शर्म अल शेख के मसले पर घेरा करते थे। यही यशवंत सिन्हा यूपीए की नीतियों को भोतरा बताया करते थे। पर सियासत है। अगली सुर्खी, इसमें बात 21 जून को मनाए जाने वाले योग दिवस की। आज देश भर में आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की धूम रही। कोरोना काल में यह पहला मौका था जब लोगों ने सामूहिक रूप से योग दिवस को मनाया। इससे पहले साल 2020 और 2021 में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को वर्चुअल रूप से मनाया गया था। आज इस मौके पर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कर्नाटक के मैसूर में एक सामूहिक कार्यक्रम में 15,000 लोगों के साथ योगाभ्यास किया। ये कार्यक्रम ऐतिहासिक मैसूर पैलेस ग्राउंड में संपन्न हुआ।
हमें योग को एक अतिरिक्त काम के तौर पर नहीं लेना है। हमें योग को जानना भी है, हमें योग को जीना भी है, हमें योग को पाना भी है, हमें योग को अपनाना भी है और हमें योग को पनपाना भी है।
योग दिवस के दिन एक दुखद खबर भी आई। आज Maldives में भारत की ओर से आयोजित किए जा रहे कार्यक्रम में कट्टरपंथियों की भीड़ ने हमला कर दिया। यह हमला तब हुआ जब स्टेडियम में मौजूद लोग अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहे थे। घटना Maldives की राजधानी माले के राष्ट्रीय football stadium में हुई।
और कार्यक्रम में भारतीय दूतावास से जुड़े लोग भी मौजूद थे। बवाल इतना बढ़ गया कि पुलिस को भीड़ पर काबू पाने के लिए आँसू गैस के गोले छोड़ने पड़े। घटना के बाद Maldives के राष्ट्रपति इब्राहिम सोलेह ने ट्वीट कर लिखा कि पुलिस वाले गालोलहू स्टेडियम में हुई इस घटना की जांच कर रहे हैं। मामले को पूरी गंभीरता से लिया गया और जो भी लोग इसके लिए जिम्मेदार हैं उन्हें कानून का सामना करना होगा। Maldives में लगातार कट्टरपंथियों की जमात बढ़ रही है। भारत के लिए एक फ्रंट था कि Maldives का एक राजनीतिक तबका चीन के पक्ष में जा रहा था और अब ये दूसरा संकट है जो शुरू हो गया है।